नमस्कार दोस्तों, आप सब लोगों का स्वागत है मेरे चैनल के अंदर। बात कर लेते हैं निफ्टी बैंक की वीकली एनालिसिस की कि निफ्टी बैंक वीक में कैसा कामकाज कर सकता है। जनरली हम एक एनालिसिस डेली करते हैं, एक एनालिसिस हम वीकली करते हैं। सो, इसमें हम बात करेंगे कि निफ्टी बैंक वीक में कैसा कामकाज कर सकता है। एनालिसिस को सिर्फ इसलिए देखें कि हमें एनालिसिस को सीखना है, हमें कुछ आज नया यहाँ से सीख कर जाना है। ये मन में भाव रखिएगा, मन में ये भाव मत रखिएगा कि मैं आपको कहने वाला हूँ कि मार्केट बुलिश है, या मन में ये भाव मत रखिएगा कि मैं आपको कहने वाला हूँ कि मार्केट बियरिश है, या मैं आपको कहने वाला हूँ कि आज एच डी एफ सी का रिजल्ट आ गया तो आज मार्केट नीचे गिर जाएगी, आज मार्केट ऊपर गिर जाएगी। क्योंकि मेरे कहने से या किसी के कहने से मार्केट नीचे नहीं गिरती, या किसी के कहने से मार्केट ऊपर नहीं गिरती। मेरा मन क्या कह रहा है, मार्केट मन को तो सुनती ही नहीं। आप देखेंगे अस्सी प्रतिशत या सेवेंटी प्रतिशत, सेवेंटी परसेंट और एट्टी परसेंट मार्केट मन के अगेंस्ट चलती है। आप देखेंगे मन के अगेंस्ट, आपका मन कह रहा है यार पुट ले लेता हूँ गिरेगी, उल्टा होता है, कॉल में फायदा होता है। मैं ये नहीं कह रहा आप कल से ऐसा करने लग जाओ जो मन कहता है तो उसका उल्टा करने लग जाओ, ना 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 ना, मैं ये भी नहीं कह रहा, ध्यान से, है ना। सो मैं ये नहीं कह रहा, लेकिन आपने एनालिसिस को सीखना है कि यार एनालिसिस करते कैसे हैं, कैसे वो कह देते हैं लोग जो टिप्स्टर होते हैं या बड़े-बड़े टीवी चैनल्स पे आते हैं, यहाँ पर सपोर्ट है, न्यूज़ में कभी-कभी सुनते होंगे निफ्टी की यहाँ पर सपोर्ट है, निफ्टी की यहाँ पर रेजिस्टेंस है, ऐसे वो कह कैसे देते होंगे, उन्हें कैसे पता चल जाता है। ये जनरली हमारे क्वेश्चंस रहते हैं दिमाग में। और होता क्या है, वहीं से ही मार्केट रेजिस्टेंस ले लेती है, या जो सपोर्ट का है वहीं से मार्केट सपोर्ट ले लेती है। तो दिमाग बाद में ऐसे, दिमाग में ऐसे उठती है बात कि यार ये पता कैसे चला कि ये यहाँ से सपोर्ट ले लेती है, ये यहाँ से रेजिस्टेंस ले लेती है। कोशिश करते हैं कुछ हद तक। ये चीज़ें ऐसी नहीं होती कि सर आपने इतना बताया ये तो नहीं बताया। ये एक लाइफ टाइम लर्निंग प्रोसेस है। आपको क्या लग रहा है कि सिर्फ आप सीख रहे हैं, मैं भी सीख रहा हूँ। जीवन भर आपने लर्न करना होता है। आप सोचें कि नहीं मैं तो परफेक्ट हो गया, अब मुझे सीखने की ज़रूरत नहीं है, समझ लीजिए उसी दिन आपका पतन शुरू हो गया। जिस दिन आपको लगने लगे कि मुझे अब सीखने की ज़रूरत नहीं है, आपका पतन उसी दिन शुरू हो गया। हर आदमी सीख रहा है, हर आदमी को सीखते रहना चाहिए और मरते दम तक सीखते रहना चाहिए। ये नहीं कि आज सीख लिया तो हो गया काम, कल सीख लिया तो हो गया काम, बस अब तो परफेक्ट हो गए, अब कुछ नहीं जरूरत। No no no, every day आप एक अच्छे अगर स्टूडेंट बनेंगे, एक अच्छे स्टूडेंट, चाहे आप टीचर ही क्यों ना हो, आप प्रोफेसर ही क्यों ना हो, आप प्रोफेसर हैं, लेकिन जब तक आप स्टूडेंट नहीं हैं आप प्रोफेसर बेकार हैं। एक प्रोफेसर को भी स्टूडेंट होना जरूरी है। आइए चलिए, ये तो बहुत दूर की अलग की बातें हो गई, बात कर लेते हैं कि एनालिसिस की, कि एनालिसिस सीखनी कैसे। मैंने आपसे क्या कहा, देखो मैं हर बार वही कहता हूँ, ये नहीं कि मैं आपको नई थ्योरी ले आया। कई बार क्या होता है कि हम हर रोज एक नई थ्योरी के साथ आ जा रहे हैं, फिर दिक्कत होती है। न्यू थ्योरी नहीं है, कोई भी न्यू थ्योरी नहीं है, हर बार कॉन्सेप्ट सेम है, हर बार फंडे सेम है, हर बार जो है टेक्निक सेम है कि हम जिस टेक्निक से चीज़ें सीख रहे हैं that technique is similar.
What is the first technique? आपको पता ही है, आप समझ ही गए होंगे मैं क्या कहने वाला हूँ। मैं कहने वाला हूँ सबसे पहले कैंडल पैटर्न देखो, कैंडल कोई पैटर्न बना रहा है क्या? अगर कैंडल पैटर्न बना रहा है तो अच्छी बात है, कैंडल पैटर्न नहीं बना रहा है तो क्या कोई चार्ट पैटर्न बना रहा है क्या? अगर चार्ट कोई पैटर्न बना रहा है बहुत अच्छी बात है, अगर चार्ट भी पैटर्न नहीं बना रहा है तो डायरेक्टली रेजिस्टेंस और सपोर्ट देखो और अपने लेवल्स यहाँ पे ड्रॉ कर लो, उन लेवल्स के क्रॉस होने पे मार्केट में बाइंग या सेलिंग शुरू कर दो। ये हमारे तीन स्टेप्स होते हैं। कोई और स्टेप जुड़ेगा इसके अंदर? डेफिनेटली हम जोड़ लेंगे, हमें लगेगा जिस बार भी। सो आइए सबसे पहले बात करते हैं counting of candles candle patterns की। सो, इसमें देखिए यहाँ चार रेड कैंडल बन गई, एक ग्रीन बन गई, दो रेड बन गई, तीन ग्रीन बन गई, कोई भी पैटर्न यहाँ पे दो एक, फिर तीन एक, यहाँ पे एक तीन, कुछ नहीं, कोई पैटर्न नहीं बन रहा, कोई भी पैटर्न नहीं बन रहा। तो ज़बरदस्ती पैटर्न नहीं बनाना कभी भी। एक बात आप नोट करके रख लीजिए, चार्ट के अंदर ज़बरदस्ती ना करें, ज़बरदस्ती ना करें चार्ट के साथ। ये ना करें कि मुझे पोजीशन लेनी है तो लाओ मैं कैसे भी चार्ट को ऐसे ऐसे मरोड़ तरोड़ के कैसे भी करके मैं यहाँ पे फिट कर दूँ, अरे ये तो ब्रेकआउट हो गया लाओ कॉल ले लेता हूँ, अरे ये तो ब्रेकडाउन हो गया लाओ मैं फिट ले-। बहुत से लोग क्या करते हैं ज़बरदस्ती एक लाइन खींच देते हैं, इसके नीचे आ गई लाओ इसका ब्रेकडाउन हो गया मैं ऐसा करता हूँ पुट ले लेता हूँ। ज़बरदस्ती ना करें। चार्ट अगर खुद से कहे कि ये लाइन खींच रही है, भाई खींचता क्यों नहीं, खींच इसे, तब आप उस लाइन को खींचें, तब उस लाइन का ब्रेकडाउन हो तो आप पुट लें। किसी अगर रेजिस्टेंस लाइन को ब्रेकआउट दे रहा है तब आप उसमें कॉल लें। खुद से फोर्स फिटिंग चार्ट के अंदर ना करें। बात कर लेते हैं, मैं धीरे-धीरे बीच-बीच में कुछ आपको बातें भी बताता रहता हूं ताकि आपकी नॉलेज बढ़ती रहे, प्लीज़, है ना। इस चीज़ को मैं ख़त्म नहीं करना चाह रहा, इसको ऐसे नहीं लेना कि यार वीडियो वो हो ये हो जल्दी ख़त्म हो, इसको पार्ट ऑफ नॉलेज है ये तो, ये तो हमारे नॉलेज का पार्ट है कि हाँ ठीक है, इसी के बहाने तो हमें नॉलेज आएगी। मैं पूरी कोशिश करता हूँ कि वीडियो बोरिंग ना हो, मैं आपको ये ना कहूँ कि वो लिंक करो, ये लिंक करो, ऐसा कर लो, अ, उस पर इतने व्यू कर दो, ऐसा ये नहीं, ये कुछ नहीं, सीधी बात है, बिल्कुल सीधी। ओके, सो बात कर लेते हैं कि दूसरी बात कि चार्ट पे पैटर्न क्या बन रहा है, वो कोशिश करते हैं देखने की। तो देखिए चार्ट पे पैटर्न भी कोई नज़र कुछ खास नहीं आ रहा है। अगर हम कैंडल चार्ट पैटर्न देखें तो कोई खास पैटर्न नज़र नहीं आ रहा है। इसको डब्लू पैटर्न में इतना अच्छा कहूँगा नहीं, डब्लू पैटर्न अच्छा ऐसा मानते हैं, ऐसा नहीं। This is not a good W pattern, this is a good W pattern. ये हो सकता है या ये हो सकता है, ये दोनों हो सकते हैं, बट ये एक डब्ल्यू पैटर्न में कहना is not a <coughs> sorry, ये डब्ल्यू पैटर्न एक अच्छा डब्ल्यू पैटर्न कहना is not a good idea. So candle पे ऐसा कोई हमारा पैटर्न नज़र नहीं आ रहा है। तो मैं अगला स्टेप करता हूँ, लाइन चार्ट को भी ओपन करके देखता हूँ। लाइन चार्ट पे भी सेम टू सेम जो अभी हमने खींचा था डब्ल्यू वही दिख रहा है, उसके अलावा कुछ दिख नहीं रहा है। इस डब्ल्यू को मैं इतना अच्छा नहीं मान रहा हूँ। ओके, सो बात कर लेते हैं फिर, फिर, फिर कैसे ढूंढें, ये तो बहुत ही विपदा आ गई, अब कैसे ढूंढें। सो मैंने आपसे क्या कहा, अगर ऐसा कुछ हो जाए कि हमें ना कैंडल चार्ट से ना, ना चार्ट पैटर्न से कुछ समझ में ना आ रहा हो, Go to the chart directly, find out the resistance number one, find out the support number two. ये दो चीज़ें हमें फाइंड आउट करनी है। अगर कोई कहे कि सर नंबर वन पे आपने रेजिस्टेंस क्यों लिख दिया, definitely we need to find out the resistance at number one here. क्यों? इसका आंसर हो सकता है आपको समझ में आ गया हो, कुछ नए व्यूअर्स हो, कुछ मार्केट की कम जानकारी रखते हो, उनको हो सकता है ना आया हो, because the market is increasing. So पहली बार आप रेजिस्टेंस देखेंगे, you will not see the support. If the market is going down, you will try to find out the support की सपोर्ट कहाँ पर है। अगर आपको सपोर्ट मिल गई तो आप वहाँ पर बाइंग करने की कोशिश करेंगे, अगर आपको रेजिस्टेंस मिल गया तो आप वहाँ पर सेलिंग करने की कोशिश करेंगे। हालांकि ये डेंजरस है, बट स्टिल आप यहाँ पे कोशिश करेंगे कि मुझे रेजिस्टेंस की लाइन मिल गई है, मैं यहाँ पर एक सेलिंग की अपॉर्चुनिटी ढूंढता हूँ और भगवान की दया से ये 20 पॉइंट का स्टॉप लॉस अगर हिट नहीं हुआ और अगर कहीं मैंने ये सही कर दिया तो यहाँ पर बल्ले बल्ले हो जानी है। 20 पॉइंट के चक्कर में मुझे 300, 400, 800, 900, 1000 पॉइंट तक भी मिल सकते हैं। सो फर्स्ट नंबर पर हम रेजिस्टेंस की, सेकंड नंबर पे हम सपोर्ट ढूंढने की कोशिश करेंगे। आइए कोशिश करते हैं। Now this is a candle. कभी भी ध्यान रखिएगा, बहुत नई नई चीज़ें मैं आपको एक ही उसके अंदर बताने की कोशिश करता हूँ, थोड़ा सा वीडियो लंबा हो जाएगा। जब भी कभी आप रेजिस्टेंस ढूंढ रहे हो तो पहली बात तो उसी कैंडल का हाई प्राइस से अगर रिजेक्शन हुआ है तो वो कैंडल का ही हाई प्राइस अपने आप में एक रेजिस्टेंस बन जाता है। सो पहला रेजिस्टेंस जो हमें देखने से मिलता है सीधा सीधा इसी कैंडल का हाई पॉइंट मिलता है, एंड वो कितना मिलता है इस कैंडल का हाई पॉइंट हम उसको कहीं ना कहीं लिख लेते हैं अड़तीस आठ सौ इक्यावन इस कैंडल का हाईएस्ट पॉइंट है thirty eight thousand eight fifty one. That means यहाँ पर एक रेजिस्टेंस बनता है। और ये कितने दूर है? ये 500 पॉइंट दूर लगभग लगभग अपने करंट प्राइस से है। इस ये कोई ये 500 पॉइंट is not small है ना, तो ये एक अच्छा रेजिस्टेंस हो सकता है। अच्छा, अगर ये एक रेजिस्टेंस है, अगर मैं इस रेजिस्टेंस पे एक लाइन खींच दूं, अब इस रेजिस्टेंस के ऊपर कौन सी कैंडल की क्लोजिंग है, वो एक रेजिस्टेंस हो सकता है। इस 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 लाइन के ऊपर कौन सी कैंडल की, तो इसकी क्लोजिंग नहीं, इसकी नहीं है, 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 इसकी भी क्लोजिंग नहीं है, तो ये कैंडल का क्लोजिंग इसके लिए रेजिस्टेंस नहीं हो सकता, है ना। ये कैंडल का क्लोजिंग इसके लिए रेजिस्टेंस नहीं हो सकता। क्यों रेजिस्टेंस नहीं हो सकता? क्योंकि इस कैंडल के क्लोजिंग को तो इस कैंडल का हाई ऑलरेडी तोड़ चुका है। तो जो रेजिस्टेंस एक बार टूट गया तो जाहिर सी बात है अगर वो पहली बार टूट गया, एक रेजिस्टेंस था बहुत हंड्रेड परसेंट था लेकिन वो टूट गया, तो अब की बार तो उसकी टूटने की प्रोबेबिलिटी एक तरीके से देखा जाए तो जीरो ही रह गई। अरे भाई, जो रेजिस्टेंस एक बार टूट ही गया तो अब वो रेजिस्टेंस दोबारा रेजिस्टेंस का काम करेगा, ये कौन कैसे, जब पहली बार ही नहीं किया तो दूसरी बार जरूरी थोड़ी है, फिर तो बड़े आसानी से निकल जाएगा। पहली बार एक चीज का रेजिस्टेंस टूटने में टाइम लगता है कि नहीं ठीक है ये नहीं हो सकता, नहीं हो सकता, नहीं हो सकता, नहीं हो सकता, बट वो टूट गया। अब टूट गया तो फिर तो दूसरी बार उसके नीचे आ भी गया तो क्या हो गया, जब मर्जी टूट सकता है, जब पहली बार ही टूट गया। So I hope you get the point. So ये चीज़ जो है, अब क्लोजिंग इसके ऊपर सिर्फ और सिर्फ इस बड़ी वाली रेड कैंडल की क्लोजिंग इसके ऊपर लाइन के ऊपर है। That means अगर मार्केट यहाँ से निकलती है तो hundred percent this has to be the resistance of the market. और चूंकि ये रेजिस्टेंस इस कैंडल का लो पॉइंट भी है तो डेफिनेटली ये बन रहा है, और इस कैंडल का लो पॉइंट भी यहीं कहीं है और इस कैंडल का क्लोजिंग पॉइंट भी यहीं कहीं है। इसका मतलब यहाँ चार बार मार्केट झटका खा चुकी है वीकली एनालिसिस के हिसाब से। सो डेफिनेटली नेक्स्ट कैंडल का हाई जो होना चाहिए वो यहाँ तक हमारा जाना चाहिए, इससे ऊपर नहीं जाना चाहिए। और अगर इसके ऊपर खुदा ना खास्ता, खास्ता चला जाता है, अगर इसके ऊपर भगवान की दया से निकल जाता है तो फिर कहानी तगड़ी हो जाएगी। So what this level is, तो हम इन चारों लेवल का, इन चारों कैंडल का, इस कैंडल का, इसका, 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 इन चारों का एक एवरेज ढूंढने का फाइंड आउट करेंगे, कोशिश करेंगे। सो कोशिश करते हैं इस कैंडल का जो क्लोजिंग है, इस कैंडल की क्लोजिंग है कितनी, उनतालीस एक सौ पंद्रह। तो मैंने ये रेड वाली की यहाँ पे लिख दी, रेड वाली की कैंडल की क्लोजिंग है उनतालीस एक सौ पंद्रह। इस कैंडल का हम क्या करेंगे, इस कैंडल का हम ओपनिंग प्राइस, इस कैंडल का हम लोएस्ट पॉइंट देखेंगे कहाँ पर आ रहा है। सो आइए ग्रीन वाली कैंडल का देखते हैं। तो ग्रीन वाली कैंडल का उनतालीस एक सौ बीस, दोनों बिल्कुल सेम आ रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं है, एवरेज लेने की भी जरूरत नहीं है, तो सेम ही पॉइंट है। ओके, नेक्स्ट कैंडल इसका लोएस्ट पॉइंट देखते हैं, इस वाली ग्रीन का, इधर वाली ग्रीन का, ये आ रहा है उनतालीस two ninety two, thirty nine two ninety two, थोड़ा सा ऊपर आ रहा है, कोई बात नहीं, एवरेज ले लेंगे। फोर्थ कैंडल, इस कैंडल का हाईएस्ट पॉइंट या इस कैंडल का क्लोजिंग पॉइंट देख लेते हैं, ओपनिंग पॉइंट देख लेते हैं। सो ओपनिंग पॉइंट आ रहा है thirty seven, no closing point देख लेते हैं thirty nine three forty. So thirty nine three forty और three seventy five highest point है, कोई बात नहीं, दोनों लगभग सेम है, एक कोई भी ले सकते हैं। थर्टी नाइन थ्री फिफ्टी ले लेते हैं अपन, थर्टी नाइन थ्री फिफ्टी। इसका क्या मतलब है, ये तो 115 का लेवल हो गया लगभग लगभग, और ये लगभग लगभग हमने मान लिया thirty nine three twenty five, इन दोनों का एवरेज। तो इन दोनों का एवरेज कितना निकल के आ गया, सो लगभग लगभग ये 200 पॉइंट एक दूसरे से डिफरेंस में, मतलब thirty nine two hundred twenty five एक एवरेज सा नजर आ रहा है। So thirty nine two twenty five is the highest limit of this week. अगर ये वीक में टूट जाती है, लेट से मंडे को ही मान लिया जाए एच डी एफ सी का रिजल्ट कुछ ऐसा खतरनाक काम कर देता है कि बढ़ने लग जाती है, मान लिया जाए, है ना, जरूरी नहीं है ये बात, मंडे को ही टूट जाती है तो थर्टी नाइन टू ट्वेंटी फाइव के ऊपर हम फिर फर्दर रैली देख सकते हैं। ये टूटती ही नहीं है मंडे, ट्यूसडे, वेंसडे, थर्सडे, तो फिर ये हमारा यही वीक का टारगेट हो जाएगा। अगर मंडे को ही तोड़ देती है, मान लीजिए हमारी मार्केट वीकली एनालिसिस को डे की एनालिसिस समझ लेती है और तोड़ देती है, तो एक अलग बात है। So this is our resistance.
सो, हमने फर्स्ट एक रेजिस्टेंस फाइंड आउट करना था and that resistance is coming out to be 39,225। Okay, now we have to find out the support. अब हमें सपोर्ट फाइंड आउट करनी है। So how to find out the support. Support को कैसे फाइंड आउट करें, तो सपोर्ट के लिए हम सबसे पहले क्या काम करेंगे, what should be the first thing. So मैं इसको कहीं ना कहीं पे यहाँ पे एक जगह मेंशन कर देता हूँ एंड then मैं डिलीट करता हूँ 39,225। So the resistance is 39,225। Now what should be the support. Support के लिए हम क्या करेंगे, इस कैंडल का जो लो बनता है वो हमारा सपोर्ट बन जाता है सबसे पहले। अब हम अगर सपोर्ट पे एक लाइन ड्रॉ कर लें, सपोर्ट पे इस तरीके से हम लाइन ड्रॉ कर लें, तो देख रहे हैं ये चार कैंडल के कहीं ना कहीं इसका क्लोजिंग, इसका ओपनिंग, इसका closing and this candle closing, ये सारी की सारी क्लोजिंग एक सेम पॉइंट पे है, ये भी एक सेम पॉइंट पे है, ये भी एक सेम पॉइंट पे है, ये पांचवी की। इसके बाद जो सपोर्ट नज़र आती है वो मेनली सपोर्ट नज़र आती है इस पॉइंट के ऊपर, यहाँ पे कहीं। सो, मतलब ये हुआ कि इस कैंडल का अगर अपनी ही कैंडल का लो टूटेगा, जो कि कितनी दूर है आइए वो देख लेते हैं। So the candle low is opening and I think low is same, yes 37,930। So 37,930 is the support one, you can say support one. अगर ये सपोर्ट मान लिया जाए ब्रेक हो जाती है पहले ही झटके में, then the next support of the bank Nifty comes out to be here. ये कितने पे आती है मैं आपको बता देता हूँ। तो ये इसका, अ, हम देखेंगे opening. So opening is thirty seven three fifty eight and high thirty seven three fifty eight, और इसकी जो हाईएस्ट पॉइंट है thirty seven three ninety seven, three thirty seven, yes. तो थर्टी सेवन फोर हंड्रेड के आसपास जो आती है हमारी, थर्टी सेवन फोर हंड्रेड के आसपास हमारी एस टू आती है। This is our S two, है ना। रेजिस्टेंस के साइड में मैंने कोई आर वन are to नहीं लिया है क्योंकि, अ, वो मैक्सिमम लग रहा है, इसलिए मैंने कहा है अगर मंडे को टूटेगा तो उसके अंदर रैली अपन देख सकते हैं, अदरवाइज मैं एक्सपेक्ट नहीं कर रहा हूँ। एस वन एस टू ये जो दो सपोर्ट आ रही हैं, ये पहली टूटेगी तो यहाँ पर सपोर्ट लेगी। अब ये दोनों सपोर्ट अगर ब्रेक हो जाती हैं before, uh, let's say on Monday, on Monday, तभी हम कोई फर्दर वीक में बड़ी हलचल देखेंगे। So what does it mean अभी के लिए, what should be the range of the week. So thirty nine thousand two twenty five is the upper and thirty seven thousand four hundred is the lower. Now ये हमने दो रेंज निकाल ली। Now what should be the strategy. अब ये रेंज तो निकल गई, ठीक है, रेंज निकलने से काम नहीं बन जाता। रेंज निकलने के बाद स्ट्रैटेजी क्या होनी चाहिए, that is much more important than this, कि हमारी स्ट्रैटेजी होनी क्या चाहिए। <coughs> Now what should be the strategy. So thirty nine two twenty five के करीब हमें अगर मार्केट मिलती है, thirty nine thousand two twenty five के आसपास हमें मार्केट मिल जाती है। मान लिया मंडे को मार्केट बढ़ना शुरू हो जाती है और हमें मिलती है थर्टी नाइन टू ट्वेंटी फाइव के आसपास।
सो कॉल सेलर्स क्या कर सकते हैं? कॉल सेलर्स, मैं सेलर्स की बात कर रहा हूँ स्पेशली। सेलर्स क्या कर सकते हैं कि सेलर, क्योंकि यहाँ पे हमने एक रेजिस्टेंस फाइंड आउट किया है अपनी कैंडल का और उसके बाद ये तीन तीन कैंडल का एक रेजिस्टेंस फाइंड आउट किया है, सो डेफिनेटली एक बड़ा रेजिस्टेंस है। तो अगर 39,225 के आसपास मिलती है तो सेलर्स, सेलर्स कॉल को सेल कर सकते हैं। क्या कर सकते हैं? कॉल को सेल कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि एक रेजिस्टेंस है। मान लीजिए हमने सेल करी और मान लीजिए मार्केट स्टिल बढ़ने लग गई, हम क्या करेंगे? हम उससे स्टॉप लॉस से निकल जाएंगे। उतने स्टॉप लॉस में कुछ होगा ही नहीं। मैं आपको बता रहा हूँ कैसे, समझिए। थोड़ा सा ये थोड़ा सा डिफिकल्ट है ये portion, but try to understand. Let's say market 39,200 के आसपास ट्रेड कर रही है, करी 39,225 आपने क्या मान के रखा हुआ है? रेजिस्टेंस मान के रखा हुआ है। आपको यह है कि यार यहाँ से तो रेजिस्टेंस खाएगी खाएगी, इसके ऊपर नहीं जाएगी। आपने उठा के क्या कर दिया है? कॉल सेल कर दिया 39,300 का। लेट से आपने कॉल सेल कर दिया मार्केट के अंदर, कर दिया सेल। अब हुआ क्या कि 39,225 के मान लीजिए रेजिस्टेंस खा गई, तब तो बड़ा अच्छा हो गया, रेजिस्टेंस खा गई और यहाँ से नीचे आने लग गई, तो, तो इस कॉल के अंदर हमने पूरा का पूरा प्रॉफिट कर लिया। मान लिया जाए 39,225 को क्रॉस कर गई और टू ट्वेंटी, टू फिफ्टी पे आ गई, मान लीजिए मार्केट कहाँ गई, 39,250 पे आ गई। अब होगा क्या कि आपको हार्डली 5 या 10 रुपए का पर लॉट लॉस होगा। क्यों? क्योंकि ये कॉल है और आपने सेल की है, 39,300 का कॉल सेल किया है। कब सेल किया है? जब मार्केट 39,200 पे थी। जब मार्केट 39,200 पे थी तब आपने सेल किया, तो जाहिर सी बात है 100 पॉइंट ऊपर मार्केट बढ़ी होगी, 5 10 15 20 मिनट, 1 घंटा 2 घंटे 2.5 घंटे लिए होंगे उसने बढ़ते बढ़ते। हमें लग गया यार मार्केट अब रेजिस्टेंस खा के वहां से ऊपर निकल रही है, हमने सोचा यार अब पोजीशन से निकल जाते हैं, लेकिन हमारे कॉल में इतना बढ़ा नहीं होगा हमारा कॉल। क्यों? क्योंकि वो टाइम डीके के साथ साथ उसमें टाइम डीके का फैक्टर आ गया होगा। बढ़ना चाहिए 70 पॉइंट तो बढ़ा होगा वो 30 ही पॉइंट। क्यों? क्योंकि टाइम डीके आ गया होगा। सो 30 एक पॉइंट का स्टॉप लॉस लेके हम निकल जाएंगे और हम श्योर हो जाएंगे कि भैया यहाँ पे दाल नहीं गलने वाली है, ये हमारी ट्रिक गलत हो गई। Then option buyer की यहाँ पे कहानी हो जाएगी शुरू। ऑप्शन बायर की क्या कहानी शुरू हो जाएगी कि ठीक है भैया 39,225 वाज ए रेजिस्टेंस, लेकिन ये ब्रेक हो गया, लाओ ऐसा करता हूँ कॉल यहाँ पे परफेक्टली एक कॉल बनती है, मैं कॉल को बाय कर लेता हूँ एंड then buyers यहाँ पे अपना, अपना जो है डोमिनेंसी ले आएंगे। ये हो गई strategy number 1। What should be the strategy number 2? Down side में अगर 37,930 को ब्रेक करता है, लेट से उसके आसपास 37,900 के आसपास मार्केट आ जाती है, लेट से तेजी से आ जाती है, thirty nine, seven thousand nine thirty के आसपास एक कॉल को, अ, अ, एक, अ, अ, कॉल को, सॉरी, 37,930 के आसपास, yes, so since three nine, seven thousand nine thirty is a support, this is a support. So अब हम क्या सोच रहे हैं कि मार्केट यहाँ आएगी और गिरेगी नहीं, यहाँ से एक सपोर्ट ले जाएगी, क्योंकि हमने वीक की रेंज ये निकाली है। So what does it mean? It means कि यहाँ से सपोर्ट ले जाएगी, तो हम ऐसा करते हैं एक पुट को सेल कर देते हैं। समझना, ध्यान से सुनना, ये सेलर के पॉइंट ऑफ व्यू से बता रहा हूँ, बायर के पॉइंट ऑफ व्यू से भी बताऊंगा।
पुट को सेल कर देते हैं 37,900, मान लीजिए मार्केट है 37,900 के आसपास मार्केट आ गई, गिरने लग गई मंडे को और 37,900 पे आ गई। यार ऐसा करते हैं एक पुट को सेल कर देते हैं। क्यों? क्योंकि हमें पता है, अ, 950 के आसपास हमने पुट को सेल कर दिया, क्योंकि हमें पता है कि 930 इज ए सपोर्ट। अगर ये ब्रेक होगी तब हम पुट बाई करने की सोचेंगे। अभी तक तो हम ये सोच रहे हैं कि 930 से मार्केट आएगी और वापस जंप आ जाएगी, तो ऐसा करते हैं अपन एक पुट सेल कर देते हैं। 37,950 पे पुट सेल कर दिया, 37,900 का स्टॉप लॉस लगा दिया, सिर्फ 50 पॉइंट का, और 50 पॉइंट का स्टॉप लॉस सेलर के लिए 10 ही पॉइंट का निकल कर आता है। ये बात शायद आपको नहीं पता होगी, मैं किसी और वीडियो में बायर्स और सेलर्स का डिफरेंस आपको जरूर बताऊंगा। आपके मुझे कमेंट्स, आपके मुझे लाइक कहेंगे कि बताओ तो मैं जरूर बताऊंगा कि जब 37,950 पे एक पुट बाई किया जाता है और with the 50 point stop loss in index, वो बायर्स को 50 से 60 पॉइंट का झटका देता है, लेकिन जब 50 पॉइंट का स्टॉप लॉस सेलर रखता है वो उसको सिर्फ 10 पॉइंट का झटका देता है। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है जो मैं आपको किसी और वीडियो के अंदर एक्सप्लेन करके बताऊंगा। सो, क्या होनी चाहिए पहली स्ट्रेटेजी? 37,950 के आसपास एक उठा के क्या कर दिया, पुट को सेल कर दिया और 37,900 का स्टॉप लॉस लगा दिया। अगर स्टॉप लॉस हिट हो गया, convert the position into put buying, तब हम क्या करेंगे, पुट बाइंग के अंदर अपनी पोजीशन को कन्वर्ट कर देंगे, क्योंकि हमें पता है अगर ये टूटा तो अब 37,400 का टारगेट निश्चित ही मिल सकता है, तब हमारी पुट बाइंग की पोजीशंस बन जाएगी। इस प्रकार से दोनों स्ट्रेटेजी बन जाएंगी। कुछ पॉइंट्स बहुत कॉम्प्लिकेटेड बताएं, एक बार में समझ में ना आए तो प्लीज़ दोबारा समझिएगा, और कोई गलती, अ, होने के चांसेस, अ, है नहीं। अगर 1% भी आपको लगे, दो बार देखिए, तीन बार देखिए, समझने की कोशिश कीजिए उसको पूरा। अ, मुझे पूरी उम्मीद है कि समझ में आ जाएगा, नहीं आएगा कमेंट सेक्शन में बताएंगे मुझे। ये मैंने कुछ पॉइंट्स इसमें इसलिए डिटेल में ऐड किए क्योंकि, अ, जो मैंने, अ, निफ्टी वीकली वीडियो बनाया था उसके अंदर मुझे पता चला कि कुछ कन्फ्यूज़न था कुछ, अ, लोगों को कि नहीं सर कॉल कैसे सेल करते हैं, उनके उन पॉइंट्स को मैंने ऑटोमेटिकली आपको बिना बताए इसके अंदर कहीं ना कहीं, कहीं ना कहीं ले लिया है। वो देखेंगे, जब वो सुनेंगे तो कहेंगे हाँ यार कुछ उसमें जो, अ, जो उनको क्लियरिटी चाहिए थी वो क्लियरिटी मैंने इसमें देने की कोशिश की है। अब इसमें जो क्लियरिटी चाहिए होगी वो आपके कमेंट्स बताएंगे, वो मैं डेफिनेटली अगले वीडियोस में मैं समझ जाता हूँ कि अच्छा यहाँ पे क्लियरिटी और चाहिए, मैं वो देने की पूरी कोशिश करता हूँ। आपके कमेंट्स, आपके likes are the energy for me. Okay, ये एनर्जी ड्रिंक है, सीरियसली बता रहा हूँ मैं आपको। जैसे मैंने पहले भी आपको एक बार बताया कि मान लीजिए आप सुबह घर से निकले और आपको कोई कह दे यार आज बड़े स्मार्ट लग रहे हो, क्या बात है, आप बिलीव मी शाम तक अपनी 10 चीज़ें देखोगे कि क्या चक्कर क्या है, शीशे में जाके देखोगे कि क्या यार मैंने आज शेविंग की इसलिए, या आज मैंने नया जैकेट पहना है, या मैंने आज नया शर्ट पहना है, या आज मैंने नई बेल्ट लगाई है, या आज मैंने क्या किया। ऐसे आपके मन में फीलिंग्स रहेंगी क्योंकि 2-3 लोगों ने आपको टोक दिया, आपको कह दिया कि यार बड़े आप स्मार्ट लग रहे हो। सो आपके अंदर एक अजब ही आपकी मतलब एक एनर्जी लेवल एक अलग ही होगा। आपको होगा कि हाँ यार मतलब अलग ही आप, मतलब मैं उसको शब्दों में बयान नहीं कर सकता, आपको खुद से लगेगा वो चीज़, है ना। सो वही चीज़ मेरे साथ है कि जैसे वीडियो डाला और मान लिया फट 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 ऐसे कमेंट आई, अरे यार ज़बरदस्त। सो ऐसे लगता है कि यस ज़िंदगी सार्थक हो गई, है ना। कि एक अननोन लोग, जो लोग मेरे को परिचित ही नहीं थे, वो लोग अगर मान लिया जाए लिख कर कह रहे हैं कि यार नहीं बहुत अच्छा लगा, सो दिस रियली मेरे लिए जो है मैटर करता है। थैंक यू दोस्तों, थैंक यू वेरी मच। अगर वीडियो अच्छा लगा please hit the like button and subscribe the channel. Thank you. बहुत लंबा वीडियो हो गया, इतना लंबा रखने की उम्मीद थी नहीं मुझे। थैंक यू दोस्तों, थैंक यू वेरी मच।